JTC Holidays प्रस्तुत करता है Kovalam Virtual Tour. अरब सागर के तट पर बसा एक गांव पर्यटकों के बीच एक लोकप्रिय गंतव्य है क्योंकि कोवलम में घूमने के लिए कई स्थान हैं। समुद्र तट कोवलम के पहले से ही भारी अलंकृत मुकुट में गहना है। कोवलम में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों के रूप में माना जाता है। यह करमाना नदी के तट पर स्थित है और खुद को पिकनिक के लिए एक अवकाश स्थान के रूप में प्रस्तुत करता है। तिरुवनंतपुरम से 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित वनस्पतियों और अनुकूल जीवों की घनी वनस्पतियों के बीच मीठे पानी की झील है जिसे वेलियानी झील कहा जाता है। कोवलम में सबसे अच्छे समुद्र तटों में से एक, यह देखने के लिए बहुत से पर्यटकों को आकर्षित करता है कि कोवलम समुद्र तटों में क्या है जो अन्य नहीं करते हैं। पिया 1950 से कोवलम में सबसे प्रसिद्ध स्थानों में से एक रहा है। पिया को शुरू में कार्गो परिवहन और मछुआरों को कटमरैन स्थापित करने के लिए नियोजित किया गया था, लेकिन वर्षों से यह भी एक जगह बन गया है। कोवलम में मुख्य आकर्षणों में से एक गैंगलिंग लाइटहाउस समुद्र तट है जहां सर्पिल सीढ़ियां आपको लाइटहाउस के शीर्ष स्थान तक ले जाती हैं। केरल की शान, हरी भरी खुशियों के बीच शांतिपूर्ण नाव की सवारी के लिए इस नदी को अवश्य जाना चाहिए। कोवलम कैसल के रूप में भी जाना जाता है, इसे अब एक लग्जरी डीलक्स hotel में बदल दिया गया है। भगवान विष्णु को समर्पित सुंदर मंदिर एक सदी से भी अधिक पुराना है और सभी आध्यात्मिक पर्यटकों के लिए कोवलम में घूमने लायक जगहों में से एक है। प्रसिद्ध करमना नदी के तट पर स्थित यह मंदिर पूरी तरह से बहादुर और महान भगवान परशुराम को समर्पित है। इसके अलावा कोवलम में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक, यह बांध सह झील आकर्षक केरल और प्राचीन जल का एक आकर्षक अवतार है। कोवलम घूमने के स्थानों में से एडकलू एक सुंदर सूर्यास्त बिंदु और प्रकृति प्रेमियों के लिए एक प्राकृतिक सुंदरता है। अपने मछली पकड़ने के स्थानों के लिए प्रसिद्ध चौवारा बीच एक खूबसूरत गंतव्य है जो बहुत सारे पर्यटकों को आकर्षित करता है। विजांजाम गांव एक प्राकृतिक बंदरगाह है जो रंगीन नावों से भरा हुआ है जो अपने मिशन पर चल रहे हैं। विझिंजम गांव में स्थित यह 18वीं सदी का गुफा मंदिर है जिसमें भगवान शिव और माता पार्वती की अधूरी मूर्तियां हैं। कोवलम जुमा मस्जिद केरल के सबसे महत्वपूर्ण पर्यटन स्थलों में से एक है।
यह अशोका बीच पर स्थित अपने स्थान के लिए प्रसिद्ध है। यदि आप कला के पारखी हैं तो कोवलम आर्ट गैलरी की यात्रा करना न भूलें। स्वाद कलियों के लिए एक दावत और अद्भुत माहौल के लिए एक आश्रय, वे केक, मिल्कशेक और कुकीज़ की एक स्वादिष्ट श्रृंखला परोसते हैं। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।